Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि सभी लोग ठीक होंगे। और आज मैं बिल्कुल ही खास टॉपिक पे बात करने वाली हूँ जिनको pregnancy नहीं हो रहा है, बहुत सारे ट्रिक फॉलो कर लिए हैं, बहुत सारे हॉस्पिटल में जा चुके हैं, बहुत सारे अपने ऊपर काम कर चुके हैं PCOD के लिए या फिर बच्चा कंसीव करने के लिए, लेकिन नहीं हो पा रहा है। यहाँ तक कि कुछ महिलाएं तो आई वी एफ करवा के भी मतलब निराशा उनको मिल रहा है। तो ये सब चीज़ हॉस्पिटल से निराशा उनको मिल रहा है। तो बस कुछ घरेलू उपाय करके, ट्रिक्स एंड फॉलो करके आप pregnancy कंसीव कर सकते हैं बिल्कुल एक महीने में। तो आज का वीडियो फुल वॉच कीजिएगा। अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल घंटी को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि हर नोटिफिकेशन आप तक पहुंचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज की मैं बात कर लेती हूँ कि आखिरी सबसे पहले तो मैं बात कर लेती हूँ ये कि PCOD और पीसी PCOS क्या है, क्योंकि बहुत सारे लोग PCOD PCOS में ही कंफ्यूज हैं और फिर कितने लोग तो PCOD को भी थायराइड बोलने लगे हैं। तो ये बिल्कुल ही अलग है, तीनों चीज़ अलग है। आ, क्योंकि कुछ सिम्टम्स देखा गया है कि जो PCOD में देखा जाता है वो PCOS में नहीं देखा जाता है। तो भले ही PCOD PCOS का दोनों का सेम ट्रीटमेंट हो, लेकिन सिम्टम्स अलग अलग होता है। जहाँ मैं बताती हूँ PCOD के बारे में, क्योंकि मैं खुद PCOD से ग्रस्त थी, तो जहाँ वहीं फिर देखा जाता है कि PCOS, तो दोनों बिल्कुल सिम्टम्स अलग होते हैं, लेकिन दोनों का ट्रीटमेंट एक ही होता है। तो आप लोग पहले जान लीजिए कि आखिर PCOS में क्या देखा जाता है लक्षण। तो PCOS में क्या है कि जहां आपको PCOD में पता नहीं चलता है कि हमको PCOD हो गया है, क्योंकि उसमें पीरियड इनरेगुलर हो जाता है जो समय के बहुत दिन बाद पता चलता है। और वही PCOS जब रहता है तो वो समय से मतलब कुछ ऐसे लक्षण उनके होते हैं जिससे पता चल जाता है कि उनको PCOD है, क्योंकि बहुत दिन के बाद पीरियड आना, मतलब टाइम टू टाइम नहीं आना या फिर बहुत पहले ही आ जाना, और उनका जो ब्लड का फ्लोइंग रहता है बिल्कुल कम रहता है। और वहीं PCOD PCOD वाला का कभी-कभी तो गैप ही हो जाता है, दवा लेने के बाद आता है, तो वो PCOD वाला का है। और PCOS वाला का क्या होता है कि एकदम से बहुत पतला उनका ब्लड भी आता है, पीरियड वाला जो ब्लड होता है बहुत पतला आता है, और जो जैसा कलर होना चाहिए एक नॉर्मल पीरियड का वो बिल्कुल नहीं आता है। तो ये सब चीज़ बहुत ही मायने रखता है। दोनों का सिम्टम्स बिल्कुल अलग है, लेकिन ट्रीटमेंट एक ही होता है। जो मैं आपको लोग PCOD वाले को बताती हूँ वो PCOS कर सकते हैं। और वहीं कहीं महिलाएं ये भी मानती हैं कि थायराइड वही है, तो थायराइड बिल्कुल अलग है, उसका मेडिसिन अलग चलता है।
वो वो थायराइड में क्या होता है कि अगर आप जान गए हैं कि आज मुझे थायराइड है तो आप एक महीने ट्रीटमेंट करो, दवा लो, आप अच्छे से pregnancy कंसीव कर सकते हो। उसमें वजन आपको बढ़ ही जाता है। तो ज़्यादातर ज़्यादातर जिनको पीसीओएस है उनको थायराइड होने की ज़्यादा संभावना रहती है। तो जो जिनको PCOD का है तो वो ये वाला ट्रीटमेंट कर सकते हैं, नॉर्मोज दवा खा सकते हैं जो मैं पिछले वाले वीडियो में बता दी हूँ, और सिरप का नाम भी बताई हूँ। कुछ घरेलू उपाय है जो इस वीडियो में आप जान लीजिए, और कुछ योगा है जो मैं काफ़ी हर वीडियो में बताती हूँ। तो योगा स्पेशली आपको मैं योगा करके दिखाऊंगी नेक्स्ट वाले वीडियो में आ, कि आखिर कौन कौन से योगा PCOD PCOS के लिए बहुत ही रामबाण उपाय है। क्योंकि आप, मैं ये वाली बता रही हूँ ट्रिक जो मैं इस वीडियो में बता रही हूँ, तो अगर लगे हाथ आप योगा वगैरह भी करने लगिएगा। खास करके मैं PCOD जिनको है वही योगा सिर्फ बताऊंगी और, और फालतू कुछ नहीं बताऊंगी। तो इससे जो नेक्स्ट वाली वीडियो आएगा वो योगा आसन वाला ही आएगा कि आखिर PCOD या PCOS में कौन सा योगा सही होता है। तो इस वीडियो में मैं बता रही हूँ कि आप बिल्कुल कम बजट में बिल्कुल नॉर्मल तरीके अपना के PCOD ठीक कर सकते हैं और अपना वजन कम कर सकते हैं। अगर इनको वजन ऑलरेडी पहले से कम है तो वो दवा यूज़ करें, एक्सरसाइज करें, कुछ घरेलू उपाय है, ड्रिंक है वो आप यूज करें। और जिनका वजन बहुत ज़्यादा है तो वो आप वॉक कीजिए सुबह सुबह, और चावल खाना भूल जाइए कि आपको चावल खाना है, जितना भी लो फैट है उस वो खाना बिल्कुल ही छोड़ दीजिए एक महीने के लिए। और नॉर्मोज दवा ज़रूर यूज कीजिए, आप हनी के साथ ड्रिंक यूज कीजिए, आपका वजन कम होगा जैसे ही वैसे आपका pregnancy कंसीव हो जाएगा। और PCOD ठीक हो या ना हो, आपका वजन कम होगा, आपका जो बच्चेदानी के पास जो बहुत सारा अंडे इकट्ठे हो गए जो बढ़ नहीं रहे हैं तो वो स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि वजन बढ़ने की वजह से क्या होता है ना, वहाँ पे गांठें बहुत ज़्यादा बन जाती है, इसके वजह से पीरियड इनरेगुलर हो जाता है और pregnancy कंसीव नहीं होता है। वजन कम करिए, PCOD ऑलरेडी ठीक हो जाएगा। बाकी मैं जो इन्फॉर्मेशन होगा मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, क्योंकि मेरी बेटी बहुत परेशान कर रही है। तो इस वीडियो में यहीं पे मैं एंड करती हूँ। बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Bye bye.